तो कैसे हो दोस्तों आप लोग? आशा करता हूँ सब बहुत अच्छे होंगे। मैं स्वागत करता हूँ राहुल आप सभी का DAILY VLOGS में। तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे बाल बहुत अच्छे और घने आ चुके हैं, पूरे सर में बहुत अच्छे बाल आ चुके हैं। बहुत लोग बोलते हैं कि सर आपका तो रिजल्ट ही नहीं आया, आपके तो नकली बाल है, आपके तो पहले से बाल है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहले से हो तो आप सब लोगों को पता होगा मेरे साइड साइड से जो है बाल जा चुके थे और मेरे जो हेयरलाइन है वो बहुत पीछे हो चुकी थी, बहुत पतले बाल आ रहे थे। मुझे डर था कहीं मैं भी गंजा तो ना हो जाऊं। मेरी एज 21 साल है और मेरे को कोई जेनेटिक प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। मेरे पापा के बहुत अच्छे घने बाल थे, मेरे बाल dubai में आने के बाद झड़ चुके थे। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हो, अगर आप गल्फ कंट्री में रहते हो तो यहाँ का पानी अच्छा नहीं है। यहाँ का पानी जो है आप लोगों के बाल बिल्कुल ख़त्म कर देगा। बहुत सारे लोग गंजेपन के शिकार हो चुके हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हो, मैंने neo hair lotion को साथ में डर्मा रोलर को यूज़ किया है और अब रिजल्ट आप लोगों के सामने है। दोस्तों अगर आपके सर में इतने बाल भी रहेंगे परमानेंट तो ये बहुत अच्छे हैं, गंजे रहने से अच्छे इतने बाल काफ़ी होते हैं। दोस्तों अगर मैं आप लोगों को बोलूँगा कि सिर्फ मैंने neo hair lotion और डर्मा रोलर यूज़ किया है तो मैं झूठ बोलूँगा, पर मैं नहीं चाहता कि मैं आपसे कोई भी झूठ बोलूँ। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि आपके बाल अच्छे और घने आए तो आपको साथ में कोई और ट्रीटमेंट भी लेना पड़ेगा। ट्रीटमेंट कैसा होगा दोस्तों? आपको मल्टीविटामिन्स खाने पड़ेंगे। जैसे कि हम सभी जानते हैं संतरा। दोस्तों बहुत सारे लोग संतरा को अवॉइड करते हैं। दोस्तों संतरा बहुत इंपॉर्टेंट होता है आप लोगों के हेयर के लिए। दोस्तों संतरा, नींबू, ये फैट के जितने भी आइटम होते हैं लाइक चिकन, फिश, ये आपको खाना है यार। संतरा मानता हूँ मैं खट्टा है, पर खट्टा आपके बालों के लिए, आपकी जड़ों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो आपकी जड़ कमजोर हो चुकी है उस पर ये जान डालता है। तेल तो अपना काम करेगा करेगा, साथ में आपको अंदर से कुछ विटामिन्स, आपको मिनरल्स आपको खाने ही पड़ेंगे। कोई ऑप्शन नहीं है आप लोगों के पास। अगर आप लोगों को संतरा नहीं पसंद तो आंवले का अचार खाओ, पर खाओ, खट्टी चीज खाओ। खट्टी चीज खाने अवॉइड करना अब आप लोगों के लिए सही नहीं है भाई। अगर गंजे हो जाओगे ना तो समाज में इज्जत आपकी नहीं रहेगी। भाई मेरे बाल आए हैं neo hair lotion के साथ आपको ये तो खाना ही पड़ेगा यार, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोगों का रिजल्ट आया है neo hair lotion के साथ साथ, पर आपको अगर आप चाहते हो कि आपके बाल परमानेंट रहे, नेचुरली आपके बाल दिखे, जैसे कि आप सब लोगों को दिखता है मेरे पूरे साइनी बाल है और ऐसा कहीं से भी मेरे को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं हुआ है। और साइड से देख लीजिए आप, मेरी हेयरलाइन कितनी अच्छी आ चुकी है, बहुत अच्छे बाल आए हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है। दोस्तों मैंने डे वन से लेकर अब तक की वीडियोस डाली है आप लोगों के सामने। अगर कोई भी भाई परेशान है कि भाई मैं तो गंजा हूँ, तुम्हारे तो बाल थे, मेरे तो बिल्कुल भी बाल नहीं थे, तो आप मेरी देख लीजिए डे 11, डे 12, डे 13 की फोटोज, उसमें बहुत ज़्यादा आप लोगों को दिख जाएगा कि मैं कितना गंजा था। साइड साइड से दोस्तों बिल्कुल भी, जिसको कहते हैं ना, बाल बहुत पतले हो चुके थे।
जैसे कि आप सभी लोग साइड साइड से गंजे हो या बाल बहुत पतले आ रहे, बाल बहुत झड़ रहे, तो अभी आप लोगों के पास टाइम है दोस्तों। अभी अगर आपने एक्शन लिया तो ये जो बाल है आपके सर में रुक जाएंगे, और अगर आपने अभी देर करी तो परमानेंट गंजे हो जाओगे दोस्तों। गंजे लो, लोगों की समाज में कोई इज्जत नहीं होती, आप सब लोगों को पता है। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई हम क्या इस ऑयल के साथ टोपी लगा सकते हैं? तो दोस्तों टोपी लगाना लगा सकते हो आप लोग, पर तेल लगाने के पंद्रह मिनट बाद, उसके बाद ही यूज़ करना, उससे पहले या उसके बाद मत यूज़ करना। दोस्तों टोपी आपकी हेयर ग्रोथ को रोक देती है। अगर आप ऑयल लगाने के बाद टोपी को यूज़ करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, पर पंद्रह मिनट का गैप लेने के बाद आप इसको यूज़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं होगा। दोस्तों अब बात करते हैं कि क्या आपको neo hair lotion हमेशा lghana pdhega। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मेरे अच्छे और घने बाल आ गए, तो अब मैंने neo hair lotion लगाना छोड़ दिया है। अब मैं सिर्फ आप लोगों को ट्रीटमेंट देता हूँ किस तरीके से इसको लगाना है। अब मैं नॉर्मल सरसों का तेल लगाता हूँ रात को और सुबह हेयर वॉश करता हूँ। ये मैं हफ्ते में दो टाइम कर रहा हूँ और आप लोगों के सामने रिजल्ट है। दोस्तों पूरे सर में आप जितने बार भी कर दूँ एक भी बाल हाथ में नहीं आते दोस्तों, समझ रहे हो आप लोग। अब बाल झड़ना बिल्कुल रुक चुके हैं, बहुत अच्छा मेरे को रिजल्ट मिला है। दोस्तों बस यही थी आज की वीडियो। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, थैंक यू.